नमस्कार दोस्तों, IIFL security में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे वीकली equity commodity करेंसी के वीकली आउटलुक पर, जहां पर हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि पिछला हफ्ता कैसा रहा और आने वाले हफ्ते में इंपॉर्टेंट टेक्निकल लेवल्स और मार्केट का ट्रेंड कैसा रह सकता है। अगर हम बात करें सबसे पहले equity मार्केट की, तो हमने देखा equity मार्केट में गिरावट के साथ ट्रेंड होता हुआ देखा गया। हमने देखा सेंसेक्स करीबन 2.63% की गिरावट के साथ 54,303 के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। वहीं हमने देखा कि निफ्टी के अंदर भी करीबन 2.25% की गिरावट रही और निफ्टी करीबन 16,200 के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। हमने देखा पिछले हफ्ते मार्केट में एक रिबाउंड देखने को मिला और लास्ट दिनों में हायर लेवल से बिकवाली देखने को मिली। अगर हम अगले हफ्ते की बात करें तो यहाँ पर मार्केट में एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट 15,800 पर रह सकता है और रेजिस्टेंस करीबन 16,480 का रहेगा। हमें लगता है कि आने वाले दिनों में मार्केट में कुछ गिरावट के साथ ट्रेड देखने को मिल सकता है। हालांकि 15,800 as a strong support market के लिए ट्रीट करेगा। कहीं ना कहीं देखें तो हायर लेवल्स पर हम दबाव देख रहे हैं। हमें लगता है कि मार्केट में कुछ हायर लेवल से बिकवाली का ट्रेंड देखने को मिल सकता है और एक्सपेक्टेड है कि भाव नीचे 15,800 के आसपास सपोर्ट ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं कमोडिटी मार्केट की, तो यहाँ पर अगर हम gold की बात करें तो gold के भावों में हमने लोअर लेवल से रिकवरी आते हुए देखी और gold के भाव करीबन 1.25% की तेज़ी के साथ 51,701 के स्तर पर बंद होने में कामयाब रहे। वहीं अगर हम इंटरनेशनल मार्केट की बात करें तो स्पॉट के अंदर भी 1% की तेज़ी रही और gold के भाव $1,870 के ऊपर क्लोज होने में कामयाब रहे। कहीं ना कहीं डॉलर इंडेक्स में गिरावट के साथ यूएस के बेकार जो इन्फ्लेशन के डेटा आए उसकी वजह से और यूएस के जो ख़राब डेटा देखने को मिले उसकी वजह से यहाँ पर gold को सपोर्ट आता हुआ देखा गया और हमने gold के भावों में एक लोअर लेवल पर रिकवरी आते हुए देखी। अगले हफ्ते के लिए gold के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट 51,200 का रहेगा और रेजिस्टेंस करीबन 52,600 का रहेगा। हमें लगता है अगले हफ्ते gold में तेज़ी का रुख देखने को मिल सकता है और भाव ऊपर में 52,000 से लेकर 52,500 तक के स्तर को छू सकते हैं। इंटरनेशनल मार्केट में एक्सपेक्टेड है $1,890 तक के लेवल gold में देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर हमें लगता है ट्रेंड पॉजिटिव हो सकता है। वहीं अगर हम सिल्वर की बात करें तो MCX silver के भाव करीबन 0.5% की तेज़ी के साथ 61,929 के स्तर पर बंद होने में कामयाब रहे। वहीं अगर हम इंटरनेशनल मार्केट की बात करें तो वहाँ पर मार्केट फ्लैट नोट पर क्लोज रही। सिल्वर में इंपॉर्टेंट सपोर्ट 60,800 का रहेगा और रेजिस्टेंस करीबन 62,500 का रहेगा। हमें लगता है अगले हफ्ते एक सिल्वर में रिबाउंड देखा जा सकता है और भाव करीबन 62,500 तक के लेवल को छू सकते हैं और इंटरनेशनल मार्केट में 22.20 के स्तर सिल्वर में देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी यूज़ की जा सकती है।
अगर हम बात करें बेस मेटल की, तो हमने बेस मेटल में पिछले हफ्ते गिरावट के साथ ट्रेड होते हुए देखा। कॉपर के भाव करीबन 3% की गिरावट के साथ 776 के स्तर पर बंद होने में कामयाब रहे। हमने देखा यहाँ पर कॉपर के भावों में करीबन 760 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा और ऊपर में 805 का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहेगा। हमें लगता है कि मार्केट इसी रेंज में ट्रेड हो सकता है, हालांकि लोअर लेवल पर demand भी देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर हमारी खरीदारी लोअर लेवल पर खरीदारी की सलाह रहेगी। एक्सपेक्टेड है कॉपर के भाव नेक्स्ट वीक में रिबाउंड हो सकते हैं और ऊपर में 790 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। जिंक के अंदर भी हमने गिरावट देखी और भाव करीबन 4% की गिरावट के साथ 320 के स्तर पर बंद होते हुए दिखाई दिए। जिंक में ही महत्वपूर्ण सपोर्ट 312 का रहेगा और रेजिस्टेंस करीबन 336 का रहेगा। हमें लगता है अगले हफ्ते जिंक के भावों में भी लोअर लेवल पर खरीदारी देखी जा सकती है और भाव ऊपर 327 से लेकर 330 तक के लेवल को छू सकते हैं। जहाँ तक बात करें एल्युमिनियम की, तो एल्युमिनियम के भावों में अगेन हमने एक कंटिन्यूस गिरावट आते हुए देखी। एल्युमिनियम के भाव 2% से ज़्यादा की गिरावट के साथ 228 के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। एल्युमिनियम में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट 222 का रहेगा, रेजिस्टेंस 235 का रहेगा। एक्सपेक्टेड है यहाँ पर भी लोअर लेवल पर खरीदारी देखने को मिल सकती है और भाव करीबन 232 से लेकर 235 तक के स्तर को छू सकते हैं। बात करते हैं एनर्जी सेगमेंट की, तो हमने देखा सबसे ज़्यादा आउट परफॉर्मेंस एनर्जी सेगमेंट में देखने को मिली। crude के भाव अगेन करीबन 2% की तेज़ी के साथ 9,399 के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। इंटरनेशनल मार्केट में 121 122 डॉलर तक के लेवल, 123 डॉलर तक के लेवल हमने आते हुए देखे। demand बढ़ने की वजह से supply घटने के कारण हमने प्राइसेस में एक अपसाइड मोमेंटम आते हुए देखा। हमारा मानना है कि आने वाले दिनों में crude के भाव 125 से लेकर 128 डॉलर के लेवल को छू सकते हैं। जिस तरीके से यूएस के अंदर demand बढ़ी है, चाइना में demand बढ़ी है और इंडिया के अंदर भी demand forecast पॉजिटिव आता हुआ दिखाई दिया है, तो crude के भावों के लिए एक पॉजिटिव संकेत है। हमें लगता है crude के भावों में आने वाले दिनों में अगेन तेज़ी का माहौल कंटिन्यू रहेगा। MCX में crude के भावों के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट 9150 का रहेगा, रेजिस्टेंस 9700 का हो सकता है और crude के भाव MCX में खरीदारी के साथ ट्रेड चल सकते हैं। हमें लगता है कि ऊपर में 9500 से लेकर 9700 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। अब बात करते हैं नेचुरल गैस की, तो यहाँ पर भी हमने एक रिकवरी आते हुए देखी। करीबन 4% की तेज़ी के साथ नेचुरल गैस के भाव 693 के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। यहाँ पर हमने लोअर लेवल से रिकवरी आते हुए देखी और हमने देखा यूरोप से supply घटने की वजह से एक demand जो है यहाँ पर बनती हुई दिखाई दी। शॉर्टेज आने की वजह से भावों में तेज़ी देखने को मिली। एक्सपेक्टेड है अगले हफ्ते भी बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी यहाँ पे यूज़ की जा सकती है। नेचुरल गैस में इंपॉर्टेंट सपोर्ट 645 का रहेगा, रेजिस्टेंस 730 का रहेगा। एक ब्रॉड रेंज रहेगी। हमें लगता है नेचुरल गैस के भाव अगर नीचे आते हैं तो खरीदारी का ट्रेड बना सकते हैं। अगले हफ्ते 705 से लेकर 710 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। अब बात करते हैं करेंसी की, तो यहाँ पर हमने देखा USD INR life time low के स्तर पर ट्रेड होता हुआ दिखाई दिया और करीबन 0.25% की गिरावट के साथ 77.98 के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। USD INR हमें लगता है आने वाले दिनों में और तेज़ी के साथ ट्रेड हो सकता है और रुपया डेप्रिशिएट हो सकता है। रुपया में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट 77.40 का रहेगा, रेजिस्टेंस करीबन 78.40 का रहेगा। एक्सपेक्टेड है अगले हफ्ते रुपये में कुछ और गिरावट देखने को मिल सकती है, USD INR में तेज़ी आ सकती है। यहाँ पे खरीदारी करके चल सकते हैं। ऊपर में टारगेट करीबन 78.30 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं।
वहीं अगर हम यूरो INR की बात करें तो यूरो INR के अंदर हमने यहाँ पर एक गिरावट आते हुए देखी, करीबन 1.25% की गिरावट के साथ यूरो INR करीबन 82.65 के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। यूरो INR में इंपॉर्टेंट सपोर्ट 82 का रहेगा, रेजिस्टेंस 83.20 का रहेगा। हमें लगता है यूरो INR में अगेन गिरावट के साथ ट्रेड हो सकता है और भाव नीचे 82 के स्तर को छू सकते हैं, तो यहाँ पर भी बिकवाली की सलाह ली जा सकती है। बात करते हैं agriculture कमोडिटी की, तो agriculture कमोडिटी में जहाँ हमने पिछले हफ्ते लोअर लेवल से रिकवरी आते हुए देखी, तो माना जा रहा है कि अगले हफ्ते में भी हम एक रीबाउंड देख सकते हैं। मानसून का कुछ डिले होना agriculture कमोडिटी के लिए पॉजिटिव साबित होता हुआ दिखाई दे रहा है। बात करते हैं ग्वार सीड की, तो ग्वार सीड के भाव हमने अगले हफ्ते लोअर लेवल से रिकवर होते हुए पॉजिटिव नोट में क्लोज हुए। ग्वार के भाव करीबन 0.711% की तेज़ी के साथ 5,781 के स्तर पर बंद होने में कामयाब रहे। ग्वार में इंपॉर्टेंट सपोर्ट 5,680 का रहेगा, रेजिस्टेंस 5,900 का हो सकता है। एक्सपेक्टेड है यहाँ पर खरीदारी का ट्रेड लेके चल सकते हैं, भाव ऊपर करीबन 5,850 के स्तर को छू सकते हैं। अब हम बात करते हैं कॉटन सीड oil cake की, जहाँ पर हमने यहाँ पर भी एक रिकवरी आते हुए देखी। काफ़ी दिनों की गिरावट के बाद यहाँ पर एक वीकली पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिली और कॉटन सीड oil केक के भाव करीबन 1% से ज़्यादा की तेज़ी के साथ 2,853 के स्तर पर बंद होने में कामयाब रहे। यहाँ पर लोअर लेवल पर demand बढ़ने की वजह से कॉटन सीड oil केक में हमने एक उछाल आते हुए देखा। एक्सपेक्टेड है अगले हफ्ते भी यहाँ पर उछाल का माहौल देखने को मिल सकता है और ऊपर में भाव 2950 के स्तर को छू सकते हैं। यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट 2740 का रहेगा। बात करते हैं जीरा की, तो यहाँ पर हमने मसालों के अंदर भी एक लोअर लेवल पर रिकवरी आते हुए देखी। जैसे जैसे आगे demand बढ़ती हुई दिख रही है, भावों में यहाँ पे तेज़ी देखने को मिल रही है और मानसून का डिले ये काफ़ी अच्छा सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है। हमें लगता है जीरे में आने वाले दिनों में और बाकी मसालों में तेज़ी का रुख रह सकता है। जीरा में इंपॉर्टेंट सपोर्ट 20,500 का रहेगा, रेजिस्टेंस 21,800 का रहेगा। हमें लगता है जीरा के अंदर खरीदारी का ट्रेड ले सकते हैं, यहाँ पर भाव 21,800 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो ये था हमारा equity commodity करेंसी का वीकली आउटलुक। आशा करते हैं आपको ये पसंद आएगा। इसके अकॉर्डिंग आप अपने पोर्टफोलियो में आपको बनाने में हेल्पफुल मिलेगी। आज ही आप हमारा IFL का टेलीग्राम चैनल, YouTube channel और Twitter चैनल को सब्सक्राइब करें, जहां पर आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलेंगी जो कि आपको पोर्टफोलियो बनाने में, ट्रेडिंग करने में काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगी। इसी के साथ बने रहिए IFL के साथ। धन्यवाद।
फ्रेश दूध और सब्जी के लिए अब घंटों इंतजार नहीं। बिग ब्लिस पर ऑर्डर करें और 10 मिनट में पाएं अपने घर फ्रेश दूध और सब्जी। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।